हलो स्टुडेंट वेलकम टू बेक माई यूटूब चेनल डिकेलाइफर स्टडी में आपका स्वागत है तो चलिए फेंड आज हम लोग 10th कलास का संस्क्रीट का यहाँ फाइनल रिवीजन लेकर आए हैं फेंड जो देख सकते हैं आने वाल एकजाम के लिए काफी ही इन्पो आपको लेकर आये हैं ताकि देख सकते हैं आने वाल एकजाम में आपको बहुत ही यहां पे सहायता मिलेगा तो चलिए अगर आप संस्कीलीट सहर का तो देख सकते हैं कि उपनीसद के संख्या के सिधान्त से प्रकट हैं तो उपनीसद के संख्या होता है एक्सवाट होता है चलिए देख सकते हैं नेक्ष नमर कोश्च चरें कि उपनीशद किस सास्त्र के सिधान्त से परकट हैं तो उपनीशद किस सास्त्र के सिधान्त से परकट हैं तो देख सकते हैं जो दर्सन सास्त्र के सिधान्त से परकट हैं किस सास्त्र से दर्सन सास्त्र से हिरेन में पात्रेन सत्य धर्माय द्रिष्ट किस मंत्र किस उपनिसद से संग्रहित हैं तो यह देख सकते हैं कि इस्वारस्य उपनिसद से हैं किसे इस्वारस्य इस्वारस्यू पुनिसद से हैं नेक्स नमर कोश्चन है अनो अनियान महतो महियान देख सकते धातू परसादम महिंतम नतम यह मंतर किस उपनिसद से संगरही थाएं तो यह कठो नो देख सकते कठो पनिसद से संकलित हैं किसे कठो पनिसद से संकलित हैं नेक्स नमर्ड चलिये नेक्स नमर्ड कोश्चन देखेंगे यह था नदा देख सकते हैं यह था नदा पुरुसायती दिब्यम किस मंतर से संगर ही था है तो यह मुंड़ कोप दिब्यम से हैं किसे मुंद कोपनीशत से हैं नेक्ष नमर जो question है कि देख सकते हैं वहाद मिन्थ पूरूस पंथ विध्यान विद्ध्यात्째 तें विध्यातर तें जो मंत्र है वह किस्रम्फनीशत से हैं तो यह स्वेटमबर सेん किसे स्वेटमबर से Good willmax सकते हैं नेक्ट नमर कोष्चेन है अधानुके क्या कारा है कि उपनीशद कितने उपनीयशद किसिकल अनचिम भाग में तो वैदिकवागमे के अनतिम भाग में कि Гitel गया के अंतिम भाग में है नेक्ष नमर कोष्चन मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है तो मंगलम पाठ के रचनाकार महारिशी बेदव्यास है नेक्ष नमर कोष्चन देखें उपनी सद के रचनाकार कौन है तो उपनी सद के रचनाकार है महारिशी बेदव्यास कौन है महारिशी ब पुरुस का है, next number question है, सुच्छम से सुच्छम और विसाल से विसाल कौन है, तो सुच्छम से सुच्छम और विसाल से विसाल आत्मा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, next number question है, सुने का आवरन किसे धका हुआ है, तो सुने का आवरन धका हुआ है, सत्य से, किसे सुने का आवरन ह जो सत्य से ढखा होगा है नेक्स्ट किसकी बिजय होती है तो सत्य की किसकी हार होती है तो हार होती है असत्य की हार होती है नेक्स्ट नमर कोश्चन है कि नदिया अपने नाम को त्याग कर किसमें प्रवाहित होती है तो नदिया अपने नाम को त्याग कर समुदर में समा जाती है, किसमें समुदर में समा जाती है, next, कौन अपने नाम को त्याग कर स्रेष्ट दिब्बे रूप प्राप्त करता है, तो यह बिद्धमान लोग, कौन सा लोग, बिद्धमान लोग, next, number question है, तेख सकते हैं, कि कौ कौन मिर्टु के भय को त्याग देता है तो कौन है जो मिर्टु के भय को त्याग देता है तो वेदानती यानि विद्दमान लोग नेक्स्ट प्रानियों के हिर्दय रूपी गुफा में किसका वास होता है तो प्रानियों के हिर्दय रूपी गुफा में आत्मा का वास होता ह नेक्स्ट पठना किसकी राजधानी है तो देख सकते पठना है जो बिहार की राजधानी है बिहार की राजधानी कहां है पठना है नेक्स्ट पठना का पराचीन कितने वर्सों से है तो पठना का जो इतिहास है कितने वर्सों से है तो देख सकते पटना का इतिहास पचीस सो वर्स पुराना है कितना पचीस सो वर्स पुराना है नेक्स्ट पटना का पराचीन नाम क्या है तो पटना का जो पराचीन नाम है वह पाटली पुत्र है क्या है, पाटली पुत्र हो जागा, next number question है, यहाँ पे देख सकते हैं, next number question में क्या कहा गया है, तो next number question में कहा गया है, कि प्राचीन संस्क्रीत गरंथों में पटना का नाम क्या प्राप्त होता है, तो प्राचीन संस्क्रीत गरंथों में पटना का नाम पुरुसपूर कुसु पूर है नेक्स्ट पटना किस नदी के किनारे अवस्तित है तो पटना है जो गंगा नदी के किनारे इस्तित है कौन सा नदी गंगा नदी की किनारे इस्तित है महत्मा गांधी सेतु पूल कहां और किस नदी के उपर है तो महत्मा गांधी सेतु पूल है जो पटना में गंगा नदी पर है किस पर पटना में गंगा नदी पर है next number question है बुद्ध के समय पटना क्या था तो देख सकते भगवान बुद्ध के समय में पटना एक गाउं था next number question है कभी मिमासा नामक गरंथ की रचना किसने की कभी मिमासा नामक गरंथ की रचना राज से खरने किया था किसने कभी मिमासा नामक गरंथ राज से खरने लिखा था next number कुटू नीती कभी कभी हो जागा दामोदर गुपत हो जागा next number question है देख सकते next number question है कि युनान के राजदूत कौन था तो युनान के राजदूत मेगास्थनीच था कौन था मेगास्थनीता Next number question है देख सकते हैं कि चंदरगुप्त मौरे के समय में पतना का नगर की सोभा और रच्छा वेवस्था कैसी थी तो चंदरगुप्त मौरे के समय में जो नगर की सोभा रच्छा वेवस्था थी वह अतिउत्करिष्ट था क्या था अति-उत्किरिश्ट था चलिए यहां पे next नमर कोश्चन है कि कैब्दीन मोधसव कब कहा और किसके असासन काल में मनाया जाता था तो कैब्दीन मोधसव था जो देख सकते हैं सर्थाल में पटना और गुप्तबंस के सासन काल में मनाया जाता था नेक्ष नमर कोश्चन है पतना नगर की देवी कौन है तो पतना नगर की देवी है पतन देवी क्या हो जागा पतना नगर की देवी हो जागा पतन देवी हो जागा नेक्ष्ट, सीख समपरदाय के दसमे गुरु कौन थे और इनका जनम अस्थल किस नाम से परसीद है, तो सीख समपरदाय के दसमे गुरु गुरु गोबिन सिंग है, जिसका जनम अस्थल गुर्दवारा के नाम से परसीद है, किसे गुर्दवारा के नाम से परसीद है, नेक् नेक्स्ट आलस के कथा के कहानिकार कौन थे तो आलस से कथा के कहानिकार थे विद्यापती कौन थे आलस से कथा के कहानिकार थे विद्यापती नेक्स्ट लोग प्रिये मैथली कभी कौन थे तो लोग प्रिये मैथली कभी हो जगा विद्यापती क्या हो जगा लोग प्रिये ज मिथिला के मंत्री थे विरेश्वर हो जागा नेक्ष्ट दानसील और करोनिक वेक्ति कौन थे तो दानसील और जो कारोनिक वेक्ति थे वह विरेश्वर थे कौन थे विरेश्वर थे नेक्ष्ट नमर कोश्चन है कि दुरगती वाले में से सबसे पहला स्थान किसका होता है तुर्गती वाले में से सबसे पहला स्थान आलसी का होता है किसका आलसी का होता है next कितने वेक्ती आलसी थे तो देख सकते कितने वेक्ती आलसी थे तो यह चार वेक्ती थे नेक्स आग को देखकर कौन भाग गया तो देख सकते हैं आग को देखकर धूरत लोग भाग गया कौन सा लोग धूरत लोग भाग गया तो चलिए, next number question है, कि आलसी बेक्ती किसके सरन में जाता है, तो आलसी बेक्ती कारूनिक लोग के सरन में जाता है, किसके लोग के, कारूनिक लोग के, यहां पर next number question देखेंगे, देख सकते हैं कि आलस से कथा किस गरंत से लिखा गया है, आलस से कथा किस गरंत से लिया गया है, तो यह पुरुस परिच्छा गरंत से किसे पुरुस परिच्छा गरंत से लिया गया है नेक्ष्ट चार अलसियो को किस ने बाहर निकाला और कैसे तो यह नियोगी पुरसों ने निकाला था केंस पकर कर कैसे नियोगी पुरसों ने केंस पकड़ कर चारो आलसियों को बाहर निकाला था नेक्स नमर कोश्चन है कि प्रानी किसके सुख को देखकर उसकी ओर दौरता है तो अपने जैसे जाती के देख सकते हैं प्रानी अपने जैसे जाती के सुख को देखकर वहाँ उसकी ओर दोरता है next कितने बेक्ती सोये हुए थे तो आलस साला में चार बेक्ती सोये हुए थे देख सकते हैं क्या हो जगा आलस साला में कितने बेक्ती सोये हुए थे तो चार बेक्ती इस्तिरी और पुरुस के सयोग के किसकी गारी चलती हैं next number question है कि किस यूग में मंत्र का दर्शन न केवल रिसी बलकि रिसी काएं भी की हैं तो यह वैदिक यूग में किस यूग में वैदिक यूग में मंत्रो का दर्शन रिसी और रिसी काएं दोनों मिलकर किया हैं तो चलिए next number question है कि रिग बेद में कितने रिसिखाओं ने मंत्रों का निर्देशित की हैं तो यह 24 कितने रिग बेद में कितने रिसिखाओं के मंत्रों को निर्देशित किया है तो यह 24 हो जाएगा next number question है कि रिग बेद में कितने रिसिखाओं ने मंत्रों का निर्देशित किया है तो रिग बेद में किया है 5 कितना 5 हो जागा रिग बेद में 5 निर्देशित मंत्रों का जाप किया गया है नेक्ष नमर कोश्चन है यह स्वाल कस्य की पतनी कौन थी और किस रूप में वर्नित थी तो यह मैत्री थी यह स्वाल कस्य की पतनी मैत्री थी जो दार्सनिक रूप में थी किस रूप में दार्सनिक रूप में थी next number question है कि सास्त्र में कुसल गंगी किसका सभा में बैठती थी तो सास्त्र में कुसल गंगी थी जो जनक के सभा में बैठती थी किसके सभा में जनक के सभा में next number question है लैंकिक संस्क्रीट साहित्ते में प्राय कितनी कवित्रियों मिलकर डेर सो पदों को प्रकासित किये थे तो लेंगिक संश्क्रेश साहित्ते में डेर सो पदों को प्रकासित किया था 40 कवित्रियों ने कितना 40 कवित्रियों ने किया था next number question है कि विज्यांका का कौन सा रंग था तो देख सकते हैं विज्यांका का रंग सामला था कौन सा रंग था सामला था next number question की बात की जाए यहाँ पर next number question है कि सर्व सुकला सरस्वती किसे कहा गया है तो सर्व सुकला सरस्वती दांडी को कहा गया है, किसको दांडी को कहा गया है, एक्ष, चालुकस्य के राजा कौन थे, तो चालुकस्य के राजा चंदरदित्य थे, कौन थे, चंदरदित्य थे, एक्ष, चंदरदित्य की पतनी कौन थी, और किस नाम से जानी जाती थी, तो पर विज्यांका नाम दिया गया था तो चलिए next नमर कोश्चन देखेंगे देख सकते next नमर कोश्चन है कि विज्यांका का समय क्या था तो विज्यांका का समय अठरवी था क्या था अठरवी सदी था विज्यांका का समय अठरवी सदी था बीजय नगड के राजा कौन थे तो देख सकते बीजय नगड के राजा थे नरेश थे कौन थे नरेश संस्क्रीट रचना में कुसल राजा कौन हुए थे तो संस्क्रीट रचना में कुसल राजा नरेश हुए थे कौन हुए थे नरेश हुए थे नेक्स्ट कंपन राय की पतनी कौन थी तो कंपन राय की पतनी थी गंगा देवी कौन थी कंपन राय की पतनी थी गंगा देवी थी नेक्स्ट गंगा देवी का समय था तो गंगा देवी का समय था देख सकते हैं चौदहमी सदी था कौन सा चौदहमी सदी था गंगा देवी का समय नेक्स नमर कोश्चन है कि गंगा देवी ने किस महा काब्वी की रचना की तो यह मधूर विजयम देख सकते हैं मधूर विजयम की रचना की थी तो चलिए नेक्स नमर कोश्चन है कि अच्यूत राई की पत्नी का क्या नाम था तो अच्यूत राई की पत्नी का नाम लंबा नेक्ष देख सकते हैं तिरुम लंबा का समय क्या था तो village सदी ठाद जदेख सकते हैं पोडस सत के यानि शो लहभी सदी था तिरुम लंबा का समय था शोब issदी नेक्ष नमर कोश्चन है तिरुम लंबा की किस महा काब्बे की रचना की तिरुम लंबा ने किस महा काब्बे की रचना की तो यह देख सकते हैं तिरुम लंबा ने वर्दाम भी परिनय नामक पवड की रचना की थी तो पंडित छमाराव के पिता का क्या नाम था? तो पंडित छमाराव के पिता का नाम संकरपांडू रंग देख सकते हैं संकर पांडू रंग पंडित था नेक्स्ट संकर चरित्र के जीवन की रचना किस ने की तो संकर चरित्र के जीवन की रचना पंडित छमाराब ने किया था किसने पंडित छमाराब ने किया था नेक्स्ट नमर जो question है यहाँ पर देख सकते हैं कि यह स्वाल कस्य का आत्मतत्व की सिच्छा किस ने दी तो यह स्वाल कस्य के आत्मतत्व की सिच्छा मैत्री ने दिया था किस ने मैत्री ने दिया था नेक्स्ट बरतमान संस्क्रीट लेखिकाओं में कौन परसीद है तो बर भारत महिमा पाठ के प्रथम पद में किस से लिया गया है तो भारत पाठ महिमा का प्रथम पद विश्नु पुरान से लिया गया किसे विश्नु पुरान से लिया गया है तो भारत पाठ महिमा का दितिये जो पद लिया गया भगवत पुरान से लिया गया किसे भगवत पुरा नेक्स्ट विसाल धारा किनकी हैं विसाल धरती यहां पर देख सकते हैं विसाल धरती भारत की हैं विसाल धरती किनकी हैं भारत की हैं नेक्स्ट जगत का गौरब कौन है तो जगत का गौरब भारत हो जाएगा क्या हो जागा जगत का गौरब भारत हो जाएगा next number question है कि सभी लोगों को क्या होनी चाहिए और कैसी तो देश भक्तिया और आदर्स रूप होनी चाहिए next किसके गीतों को देवता गाते हैं तो भारत के भारत के गीतों को देवता गाते हैं next भारत भूमी पर कैस कौन परसन है तो भारत भूमी पर है जो हरी परसन है कौन है हरी है जो भारत भूमी पर परसन है भारत के ब्यक्तित्व की रचना किसमे होती है तो भारत की ब्यक्तित्व की रचना संस्क्रीत में होती है किसमें संस्क्रीत में होती है 83 नमबर प्रश्न की बात की जाए भरतिये संसकार के प्रति कौन उन्मुक और जिग्यासू है तो भरतिये संसकारों के प्रति कौन उन्मुक और जिग्यासू है तो विदेशी कौन है विदेशी लोग भारतिये जीवन के प्राचीन काल से महत्व कौन धारन करता है तो भारतिये जीवन के प्राचीन काल से महत्व धारन करता है संसकार क्या धारन करता है संसकार धारन करता है नेक्श नमर कोश्चन है कि प्राय कुल कितने संसकार है तो प्राय कुल कितने संसकार है तो 16 देख सकते जनम से पहले कितने संसकार है तो जनम से पहले 3 संसकार है सैसवा में कितने संसकार है तो देख सकते सैसवा में 6 संसकार है कितने 6 संसकार है सिच्छा में कितने संसकार है तो सिच्छा में 5 संसकार है ग्रिहस्त जीवन का एक संसकार क्या हो जागा तो ग्रिहस्त जीवन का एक संसकार विवाह संसकार हो जागा क्या हो जागा विवाह संसकार next नमर question है कि सिस्से किसके नियम का पालन कर अध्यन करते हैं तो सिच्छा नियम नेक्ष्ट प्राचीन काल में सिस्से को कहा क्या कहते हैं तो प्राचीन काल में सिस्से को ब्रहमचारी कहते हैं क्या कहते हैं ब्रहमचारी कहते हैं नेक्ष्ट सिस्से बेदोकारम कहां करता है तो सिस्से बेदोकारम गुरू के घर पर करता है कहां गुरू के घर पर सिस्से ब बदान संसकार का नेक्स नमर कोश्चन है मरने के बाद कौन सा संसकार होता है तो मरने के बाद अन्तोषिष्ट संसकार जिसको दाह संसकार भी कहते हैं अन्तोषिष्ट संसकार हो जागा जिसको दाह संसकार भी कहते हैं तो चलिए यहाँ पर नेक्स नमर कोश्चन है कि नीती स लोग है जो महाभारत से लिया गया किसे महाभारत से लिया गया नेक्स विदुर ने परशन उत्तर किस गरंत को देख सकते विदुर के परशन उत्तर गरंत को क्या कहते हैं तो विदुर के परशन उत्तर गरंत को विदुर निती कहते हैं क्या कहते हैं विदुर निती कहते हैं next धिरी राष्ट के मंतरी कौन थे तो धिरी राष्ट के जो मंतरी थे वहाँ भी दूर थे धिरी राष्ट के मंतरी भी दूर थे next महाभारत के यूध में किसका मन असांत था तो महाभारत के यूध में जो धिरी राष्ट का मन असांत था चलिए, यहाँ पे 99 नमोर प्रशन देखेंगे, यहाँ पे 99 नमोर प्रशन में है, सांती क्या है, तो सांती एक छमा है, सांती क्या है, एक छमा है, next, सुख क्या है, तो सुख एक अहिंसा है, क्या है, अहिंसा है, next, आत्मा के नास होने का कितने द्वार है, तो आत्मा के नास ह होने का तीन द्वार है नेक्ष्ट धर्म की रच्छा किसे होती है तो धर्म की रच्छा होती है सत्य से किसे सत्य से होती है नेक्ष्ट बिद्या की रच्छा किसे होती है तो बिद्या की रच्छा योग से होती है किसे योग से होती है नेक्ष्ट नमर क्वेश्चन है कि की रच्छा किसे होती है? तो मिरजा से होती है, एक्रिती का नस कैसे होता है? तो आक्रिती का नस कीसे होता है? यहाँ पर next number question है कि क्रोध का नास किसे होता है तो क्रोध का नास होता है छमा से किसे छमा से होता है next करम वीर कौन है तो करम वीर है राम परवेश रामा कौन है राम परवेश राम next number question है कि करम वीर कैसे परिवार की कहानी है तो करम वीर है जो दलित परिवार की कहानी है तो देख सकते हैं राम प्रवेश के गाउं का नाम भीखन टोला था, क्या था? भीखन टोला था, next, भीखन टोला गाउं को देखने कौन आया था? तो भीखन टोला गाउं को देखने आया था सिच्छक, कौन देखने आया था? सिच्छक आया था, next नमर कोश्चन है, देख सक में केंद्रिये लोक सभा परिच्छा में राम परवेश ने परथम देख सकते हैं उच्छ अस्थान पराप्त किया था next question है कि राम परवेश किस परिच्छा में परथम अस्थान पराप्त किया था तो असनातक में किसमें असनातक परिक्षा में उन्होंने देख सकते हैं पर्थम अस्थान पराप्त किये थे चलिए नेक्ष नमर कोश्चन है यहाँ पर नेक्ष नमर कोश्चन है देख सकते हैं नेक्ष्ट नमर कोश्चन है कि राम परवेस किंद्रिये लोक सभाब परिच्छा में उचे अस्थान को कैसे पराप्त किये तो यह व्यापक ज्यान से किसे व्यापक ज्यान से पराप्त किये थे चलिए नेक्ष्ट नमर कोश्चन है यहाँ पर नेक्स नमर कोश्चन है कि स्वामी दया नंद कौन थें तो स्वामी दया नंद से समाज सुधारक थे क्या थें समाज सुधारक थे स्वामी दया नंद की बचपन का क्या नाम था तो स्वामी दया नंद की बचपन का नाम मुल संकर था क्या था मुल्संकर था स्वामी दयानन्द का जनम कब और कहां हुआ था तो स्वामी दयानन्द का जनम 1824 गुजरात में हुआ था 1824 गुजरात के तंकरा नामक गाओं में हुआ था Next नमर कोस्चिन है कि मुर्ती पुजा के विरोध कौन थे, मुर्ती पुजा के विखंडन किस ने किया, मुर्ती पुजा के विखंडन किस ने किया था, तो यह किये थे स्वामी दयानंद ने, किस ने स्वामी दयानंद ने किये थे, किस ने स्वामी दयानंद ने किये थे, चलिए, यहाँ पर ने नमर कोश्चन है देख सकते हैं नमर कोश्चन है आर्रे समाज के संस्थापक कौन थे तो आर्रे समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद थे कौन स्वामी दयानंद थे नेक्ष्ट स्वामी दयानंद ने वैदिक धरम के परचार का उपदेश किस ने दिया तो स्वामी किसको विर्जा नंद को दिया था, next number question है, कि स्वामी दयानंद आरे समाज के संस्थापना कब और कहां किया था, तो यह किया था 1875 मुंबई नगर में, कहां 1875 मुंबई में किया था, next number question है, कि सिच्छा पत्ती में सुधार किस ने और कहां किया, तो सिच्छा पत्ती में सुधार स्वामी दयानंद ने मुंबई में किया था, कहां मुंबई में किया था, next, स्वामी दयानंद की मिर्टू कब हुई थी, तो स्वामी दयानंद की मिर्टू 1883 में हुआ था, कब हुआ था, 1883 में, next number question है, कि DAB की अस्थापना किस ने मरनो परा मुंबाई नगर में, next, कौन हिंदू समाज को तिरिसकार कर धर्मांतर को स्विकार किया है, तो यहाँ दलित, किसने, दलित ने, next, रातरी में जागरन को छोड़कर स्वामी दयानन कहां चले गए, तो रातरी में जागरन को छोड़कर स्वामी दयानन घर चले गए, कहां अप भोजन का भच्छन कौन कर रहा था तो मुर्ती पर चढ़ाया हुआ भोजन का भच्छन मुसक कर रहा था कौन मुसक नेक्ष्ट मंदाकनी वर्णम के रचईता कौन है तो मंदाकनी वर्णम के रचईता महारिशी बालमी की है कौन है महारिशी बालमी की है नेक्ष्ट अंसम काब्वे में मंदाकनी का वर्णम काली दास ने किया था, किसने काली दास ने किया था, next, मंदाकनी कहां इस्तित हैं, तो मंदाकनी चित्रकुट परवत के पास, कहां, चित्रकुट परवत के पास मंदाकनी इस्तित है, next, मंदाकनी का वर्णन, रमायन के किस कांड में है तो मंदाकनी का वर्णन है रमायन का आयोध्याकार्ण में, कौन सा कार्ण में? आयोध्याकार्ण में है बड़ी बड़ी यांखो वाली किसके लिए संबोधन किया गया? तो बड़ी बड़ी यांखो वाली जो संबोधन किया गया सीता के लिए नेक्स्ट रंग बिरंग के तटो वाली कौन है तो रंग बिरंग के तटो वाली है मंदाकनी कौन है मंदाकनी नेक्स्ट परसासनिये वरत को कौन धारन करता है तो परसासनिये वरत को मुनी लोग धारन करता है कौन मुनी लोग सुर्य की उपासना कौन करता है तो देख सकते हैं सुर्य की उपासना मुनी लोग करता है कौन करता है मुनी लोग करता है चरिये 136 नमर प्रश्न की बात की जाए देख सकते हैं 136 नमर की मंदाकनी नदी का अपवाहन कौन करता था तो मंदाकनी नदी का जो अफवाहन करता था रिशी लोग कौन से लोग रिशी लोग नेक्स्ट ब्यागरपथिक कथा के रचेंदा कौन है देख सकते ब्यागरपथिक कथा के रचेंदा नारायन पंडेत है कौन है नारायन पंडेत है नेक्स्ट ब्यागरपथिक कथा किस गर गर cooperation किसे हितो पदेश नामगरंत से जैक्स दल्दल में कौन था तो दल्दल में पत्तिक यानि देख सकते हैं हैं कि दल्दल कौन मार कर खा गया देख सकते बाग के दुवारा कौन मार कर खा गया तो पथिक को बाग मार कर खा गया था सोने के कंगन कौन दान करना चाहता था तो सोने के कंगन को दान करना चाहता था ब्यागरह यानि बाग ब्यागरह दान करना चाहता था next करनसे दानविर्ता किस गरंत से ली गई है तो करनसे दानविर्ता महाभारत से लिया गया है किसे महाभारत से next करनसे दानविर्ता नाटक के रचहिता कौन है तो करनसे दानविर्ता नाटक के रचहिता भास है कौन है भास है next करन किसका पुत्र है कर्ण है praising और कुंटी का पुत्र है किया 많은 कि यदु कर्ण के रूप कर्ण के पास कोन आयाथ गए थे तो अएद्वा क्षार्ण के पास गए थे इंद्र कौन गए थें इंद्र गएधर नेक्ष्ट कर्ण किस देश के राजा था तो कर्ण था जो अंग देश के राजा था किसका अंग देश का राजा next कर्ण किसके पच में यूध कर रहे थे तो कर्ण यूध कर रहे थे कौडब के पच में किसके पच में कौडब के पच में यूध कर रहे थे चलिए नेक्स नमर कोश्चन है कि इंद्र महाभारत के यूध में किनकी सहायता की है तो अरजुन की किनकी अरजुन की सहायता की है कर्ण से दान विर्ता पाठ किस गरंत से संकलित है तो कर्ण से दान विर्ता पाठ है जो कर्ण भार से संकलित है किस से कर्ण भार से संकलित है कर्ण इंद्रिस को सबसे पहले क्या दान में देने की बात किये थे तो हजारों गाय क्या कर्ण थे जो इंद्रों को सबसे पहले हजारों गाय देने की बात कहें थे इंद्र कर्ण से दान के रूप में क्या गरहन किये क्या कवच और कुंडल गरहन किये थे समय का पालन नहीं करने से किसका नास होता है तो समय का पालन नहीं करने से सिच्छा का नास होता है किसका सिच्छा का बिस्व में असांती के कितने कारण है तो बिस्व में असांती के दो कारण है कितने दो कारण है दुख का बिसाय क्या है तो दुख का जो मुख्य बिसाय है वह असान्ती हो जागा क्या हो जागा असान्ती हो जागा next number question है कि सत्रू राज्य में क्या फैलाते हैं तो यह अ देख सकते हैं अनादित कलह नेक्स्ट अनेक राजा में प्रस्पर क्या परचलित है तो सीतियूद अनेक राज्यों में प्रस्पर क्या परचलित है तो अनेक राज्यों में परचलित हो जगा सीतियूद असांती सागर के बीच में कौन है तो असांती सागर के बीच में संसार है क्या हो जागा संसार है किरिया के बीना क्या भार है तो किरिया के बीना भार है ग्यान क्या हो जागा ग्यान परुपकार करने से क्या होता है तो परुपकार करने से सांती होता है क्या होता है सांती होता है तो चलिए नेक्ष नमर कोश्चन देखेंगे देख सकते हैं, नेक्स नमर कोश्चन है, कि सास्त्र किसका सासक है, तो सास्त्र किसका सासक है, तो ज्यान का, सास्त्र है, चुग ज्यान का सासक है, नेक्स, करतब्बे अकरतब्बे का बोध कौन कराता है, तो करतब्बे और अकरतब्बे का बोध सास्त्र कराता है, नेक्स, सा कितने अंग है नेक्स्ट नमर कोश्चन है। व्याकरन के रचनाकार काउन है तो देख सकते हैं व्याकरन के रचनाकार हो जाएगा जो हो जागा पानिनी व्याकरन के रचनाकार पानिनी हो जाएगा निरुक्त के रचनाकार कौन है तो निरुक्त के रचनाकार याचक हो जाएगा क्या हो जाएगा याचक यासक छंद के रचनाकार कौन है तो छंद के रचनाकार पिंगल हो जाएगा क्या हो जाएगा पिंगल next number question है संख्या दर्सन के प्रावर्तक कौन है तो संख्या दर्सन के प्रावर्तक हो जागा कपील क्या हो जागा संख्या दर्सन के जो प्रावर्तक है वह कपील हो जागा next योग दर्सन के रचैता कौन है तो योग दर्सन के रचैता हो जागा पतंजली कौन हो जागा पतंजली हो जागा नेक्ष्ट नियाय दर्षन के रचयता कौन है तो नियाय दर्षन के रचयता गौतम हो जागा क्या हो जागा गौतम हो जागा नेक्ष्ट नमर कोश्चिन है कि वैसिक दर्षन वैसिक दर्षन के रचयता कौन है तो वैसिक दर्षन का रचयता करनाद हो जाएगा क्या हो जाएगा करनाद मिमासा नामक दर्शन के रचयता कौन है तो मिमासा नामक दर्शन के रचयता जैमिनी नेख सकते हैं जैमिनी हो जाएगा क्या हो जाएगा जैमिनी क्रिसी बिज्ञान के रचयता कौन है तो क्रिसी बिज्ञान के रचयत प्रासर हो जागा कौन हो जागा प्रासर नेक्स्ट कच्छा में कौन परवेश करते हैं तो कच्छा में सिच्छक परवेश करते हैं कौन सिच्छक परवेश करते हैं चलिए, next number question देखेंगे, देख सकते हैं, next number question है, गीत गोबिंद के रचाइता कौन है, तो गीत गोबिंद के रचाइता जैदेब है, कौन है, जैदेब, next, जैदेब कैसी व्यक्ति थे, तो जैदेब थे, जो उदारवान व्यक्ति थे, कैसा उदारवान, next, गौर के राजा कौन थे तो यहाल लच्छमण सेंद थे next number question है देख सकते हैं कि जैदेव के दोनों हाद पर काट टिकिसने काटा तो जैदेव के दोनों हाद पर लुटेरो ने काटा था किस ने लुटेरो ने काटा था next राजा संतनों के बरे पुत्र कौन थे तो राजा संतनों किसके विवाह करना चाहते थे किससे विवाह करना चाहते थे तो राजा संतनों थे जो सत्यवती से विवाह करना चाहते थे किससे सत्यवती से सत्यवती किनकी पुत्री थी तो सत्यवती थी देख सकते हैं धीवर राज की पुत्री थी किनकी धीवर राज की पुत्री धर्म सुधारक कौन थे तो धर्म सुधारक स्वामी विवेकानन थे कौन थे धर्म सुधारक स्वामी विवेकानन थे next number question है कि बिश्ब धर्म सम्मेलन कब और कहां हुआ था तो बिश्ब धर्म सम्मेलन 1893 में अमेरिका में हुआ था कहां अमेरिका में 1893 में हुआ था बुधिमान कौन था तो बुधिमान दुर्गादास था चोड़ चोड़ का हल्ला किस ने किया था तो चोड़ चोड़ का हल्ला दुर्गादास ने किया था किस ने दुर्गादास ने व्यागर को किस ने मारा तो सभी लोग गाउवालों ने व्यागड को सभी लोग गाउवालों ने मारा था next number question है कि राजा उतानपाद के कितने पुत्र थें तो देख सकते हैं राजा उतानपाद के दो पुत्र थें जो धुर्ब और उत्तम थें कौन थें धुर्ब और उत्तम राजा उतान पाध की कितनी पत्निया थी तो दो सुनीती और तेख सकते है सूरुची सुनूती और सुरुची थे चलिए यहाँ पर नेक्स नमर कॉस्चन है सुनीती के पुत्र का क्या नाम था सुनीती के पुत्र का नाम धुरूब था क्या था धुरूब था सुरूची के पुत्र का क्या नाम उत्तम था क्या नाम था सुरूची के पुत्र का नाम उत्तम था नेक्स्ट धुरूब कितने साल का बच्चा था तो धुरूब पांच वर्ष का बच्चा था कितना पांच वर्ष का बच्चा था नेक्स नमर क्वेश्चन देखेंगे कि धुरूब कितने साल का बच्चा था पांच वर्ष का पंच वर्ष लेख सकते पंच वर्ष ये उचस्थान प्राप्त किया था क्या उचस्थान स्रेष्ट राजनित्यग्य और चिकिस्षक कौन थे तो स्रेष्ट राजनित्यग्य और चिकिस्षक थे विधान चंद्र राय कौन थे विधान चंद्र राय देख सकते सत्यार्थ परकास की रचना है तो सत्यार्थ परकास है जो स्वामी दयानन्द की रचना है किनकी स्वामी दयानन्द की next महाभारत पाठ के रचनाकार कौन है तो महारिशी बेदवियास महाभारत पाठ के रचनाकार है महारिशी बेदवियास है चलिए next नमर कोश्चन देखेंगे भारत महिमा में आधुनिक गितकार रचनाकार कौन है तो भारत महिमा में आधुनिक गितकार रचनाकार महरिशी बेद ब्यास है पुरान कितने है तो देख सकते पुरान है जो अठारा हो जाएगा कितना अठारा नेक्ष्ट रामायन की रचना किसने की तो रामायन की रचना महरिशी बालमी की ने किया था नेक्ष्ट तेक्सकते काला राम मंदिर हर जनों का परवेश के लिए अंदोलन किसने किया तो यह भीमराब अंबेद करने किया था मनस्य का धर्म हो जागा मित्र हो जागा, क्या हो जागा? मित्र हो जागा, next number question है, मनस्य का कारे क्या है? सर्व जनी सर्व जीब कल्यान सब ही जीबों का कल्यान मनुस्य का सत्रू क्या है तो दोस सभी को क्या त्याग देना चाहिए तो सभी को स्वार्थ को त्याग देना चाहिए वैर की किसका नास असंभव है वैर से किसका नास असंभव है तो वैर का नेक्ष्ट वैर से वैर का नास असंभव है यह कथन किसका है तो यह कथन महात्मा बुध का है, वैर से वैर का ना ससंभब है, यह महात्मा बुध का है, सिच्छा किसका बोध कराता है, तो सिच्छा उचारन पड़किरिया का बोध कराता है, किसका उचारन पड़किरिया का, next, मंदाकनी का बर्न कहां से संग्रहित है, तो मंदाकनी का बर तो चलिए वडियो को लाइक सिर करें चैनल पर पहली बाढ़ा आये हैं तो चैनल को सिस्क्राइब करकर करेंब्येल इंडरी को आईको फ्रेस कर दें तो चलिए इतना रिदा है तक पिर टिक हो सिस्क्राइब और प्रेस करें